स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this cute cute amazing video, जिधर मैं आपसे डिस्कस करूंगा FR की स्ट्रेटेजी और एक दूंगा बढ़िया बढ़िया प्लानर कि FR को रिवाइज किस तरीके से करना है, प्लान किस तरीके से करना है, किस चैप्टर को कितना समय देना है। मैंने एक्चुअली पिछले वीडियो में पूछा भी था आपसे कि FR का सेपरेट वीडियो चाहिए, तो बोला था हाँ सर चाहिए चाहिए, तो इसलिए मैं बोला ले आता हूं आपके लिए बढ़िया सा, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, पूरे प्लानर को डिस्कस करूंगा, FR को रिवाइज किस तरीके से करना है वो बताऊंगा, FR पहले अच्छे से नहीं कर रखा है तो क्या करना है वो भी बताऊंगा। बट इतना सब बताने के पहले सब्सक्राइब किए बिना सुनेगा मेरा बाबू ना ना ना, तो पहले सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपको सारी हेल्पफुल वीडियोस इसी चैनल के ऊपर मिलने वाली है, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना। अब फटाफट से शुरू करते हैं, तीन चीज के बारे में बात करूंगा। पहले FR की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, सेकंड इस प्लानर को यूज कैसे करना है, और आपके लिए एक बोनस भी है। प्लानर के साथ साथ मैंने ट्रैकर भी दिया हुआ है नीचे कि अगर जो टारगेट किया वो अचीव हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो कैसे देखेंगे, ट्रैकर की हेल्प से, ठीक है। अब सबसे पहले अपन वन बाय वन चालू करते हैं। पहले बात करते हैं FR की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। सबसे पहले try to keep it very simple, ठीक है। एकदम सिंपल से सवाल अपने आप से पूछना कि सर आपने जब FR की क्लासेस की थी, अब तो समय हो गया होगा, एक साल, किसी को एक साल हो गया, किसी को डेढ़ साल हो गया, किसी को छह महीना हुआ रहेगा, जो भी है। जब क्लासेस की थी तो क्या तब क्लासेस तमीज से की थी कि अच्छे से की थी क्या? क्लासेस अच्छे से करने का मतलब है क्लासेस देखी, नोट्स अच्छे से बनाए और रिवाइज प्रॉपरली किया था उस समय पे। प्रॉपरली मतलब थोड़ा हल्का फुल्का देखा था ऊपर ऊपर से वैसा। अगर वो कर रखा है आपने तो मेरी बात मानना आपको क्लासेस दोबारा लेने की जरूरत है ही नहीं। आप बस रिवीजन वीडियोस और रिवीजन प्लानर, ये दो चीज पे फोकस करना, आपका FR हो जाएगा। Because self practice is the key, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। ये उनके लिए। तो अगर आपने क्लासेस पहले अच्छे से कर रखी है तो कोई टेंशन नहीं, it is it is normal. हाँ, अभी चीजें देखोगे तो याद नहीं आ रही है, it is okay, it is normal, ठीक है। उसका मैं हल बताऊंगा आपको, बट क्लासेस दोबारा लेने की जरूरत नहीं है आपको, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, अगर क्लासेस ही पेंडिंग है, पेंडिंग वाले कैटेगरी में कौन आता है? जिसने क्लासेस अब तक की नहीं है, या फिर क्लासेस की थी लेकिन अच्छे से नहीं की थी। अपने को पता ना अच्छे से नहीं करने का मतलब क्या होता है, तभी ऐसे सर ऐसे ए, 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 नाम के लिए देख ली है ना, आधी देखी आधी नहीं देखी, अगर वो हिसाब है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा पहले क्लासेस कंप्लीट करना। जिस भी फैकल्टी के क्लासेस ले रखे हो कंप्लीट करो। अगर आपको मेरी लेनी है तो मेरे बैचेस भी अवेलेबल है, मैं बता दूं, है ना, कि है ना, अगर आपको लेना भी है तो मैं बोलूंगा मेरा फास्ट ट्रैक बैच लेना आप, अगर आपका अटेम्प्ट नवंबर 24 में है तो, ठीक है। It is more than sufficient for you. अगर अटेम्प्ट नवंबर 24 में है तो आप ये बैच का जा सकते हो, ठीक है। अगर आपको जरूरत पड़ती है तो, ऐसा नहीं लेना ही लेना है, जरूरत है तो आप ले सकते हो। हाँ, अगर रेगुलर बैच लेना तो वो भी अवेलेबल है, जो भी आपको बैच चाहिए सूटेबल है, it is available bbvirtuals.com, जरूरत लगती है तो जाके ले सकते हो, ठीक है। ये किन के लिए, लेकिन जिन्होंने क्लासेस पहले अच्छे से नहीं कर रखी है, क्लासेस कर ही नहीं रखी उनके लिए, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, आप एक बार डिसाइड कर लिए कि आपने क्लासेस वगैरह अच्छे से कर रखी है तो FR को रिवाइज किस तरीके से करना है, तो इसके लिए मैंने आपको दिया है 12 डे प्लानर।
ठीक है। बारह दिन में आपका मात्र बारह दिन में पूरा FR रिवाइज होता है। और इसको मैं बोलता हूँ फर्स्ट रिवीजन प्लानर। मतलब मैं मान रहा हूँ कि आप FR का भी फर्स्ट रिवीजन करने वाले हो, आपने कितना भी पहले FR पढ़ रखा है तब अच्छे से किया था ना, चीजें रिकॉल होगी, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो फर्स्ट रिवीजन 12 Days Planner मैं इसको कहता हूँ। अब इसमें मैंने डे वाइज टारगेट दे रखे कि एवरी डे आपको क्या क्या चीजें कंप्लीट करनी है, बस वो टारगेट आपको अचीव करने पर फोकस करना है। और क्योंकि आप जब फर्स्ट रिवाइज करोगे ना, फर्स्ट टाइम रिवाइज, तो सबसे ज्यादा तकलीफ इस रिवीजन में होती है बिकॉज चीजें याद नहीं आती है। सबसे पहले ये नॉर्मल है। सेकंड चीज याद कैसे आएगी, take the help of revision videos, ठीक है। सर रिवीजन वीडियोस कहाँ से रेफर करेंगे? मैंने ना इधर एक लिंक दे रखी है मेरे यूट्यूब चैनल की, स्कैन करोगे तो मेरे यूट्यूब पे चले जाओगे आप, ठीक है। तो उसमें एक प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाना और वहाँ FR की एक रिवीजन प्लेलिस्ट है जहाँ FR के सारे चैप्टर्स का रिवीजन दे रखा है मैंने उसके अंदर, ठीक है। तो जब आप रिवीजन वीडियो देखोगे ना तो इतना गारंटी अगर आपने मेरे से पढ़ रखा है ना तो आपको चीजें याद आ जाएगी, मेरी गारंटी है अगर आपने मेरे से पढ़ रखा है तो, ठीक है। तो टेंशन लेने की जरूरत आपको नहीं है, और कैसे ही पढ़ रखा है याद तो आ जाएगा अगर तमीज से पढ़ रखा है तो, ठीक है। तो ये चीजें आप ध्यान रखना। तो take the help of revision videos. Revision video को सबसे ज्यादा हेल्प मोस्टली फर्स्ट रिवीजन में ही होता है। तो रिवीजन वीडियो देखने का ये मतलब नहीं कि रिवीजन वीडियो देखा और हो गया, नहीं। रिवीजन वीडियो देखने के बाद then do the writing practice वाला पार्ट। अब राइटिंग प्रैक्टिस कितनी करे सर? आपको जब क्लास मैंने आपने क्लास देखी थी, मैंने आपको बताया था ना एलडीआर क्वेश्चंस, उसको लिख के प्रैक्टिस करना, बाकी क्वेश्चन ऊपर ऊपर से एक बार फटाफट से रिफर कर लेना, ठीक है, सिंपल। तो try to keep it simple. Revision video देखा, जो चीजें रिवीजन वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि वापस मुझे पढ़ने की जरूरत है, वो कंसेप्ट एक बार पढ़ लिए और तुरंत जमा के क्वेश्चंस पे गए, क्वेश्चन की रिटन प्रैक्टिस की। Written practice is going to be the key, हाँ ध्यान रखना, राइटिंग प्रैक्टिस बहुत जरूरी है भाई साहब। उसके अलावा जब मैंने टारगेट दे रखे आपको, मैंने जानबूझ के ड्यूरेशन भी दे रखा है, ठीक है। अब ये एक रफ ड्यूरेशन है, मतलब एक एवरेज ड्यूरेशन। अब इसके अंदर इट इज पॉसिबल कि सपोज मैंने बोला पांच घंटा, शायद ऐसा है कि आपका सात घंटा लग जाए, शायद ऐसा है कि आपका चार घंटे में भी हो जाए, डिपेंडिंग आपने पहले कितने अच्छे से पढ़ रखा है। इट इज ओके। बस ये ड्यूरेशन देने का मेरा मेन मोटिव है कि आपको एक बेस तो रहेगा। सपोज पांच के बदले पंद्रह घंटे लग गए, तकलीफ है ना भाई साहब, ये नहीं होना चाहिए। तो आप एटलीस्ट ऑन ट्रैक रहोगे। और मैंने एकदम फुर्सत से आपको टाइम दिया हुआ है। मैं मान के चलता हूँ कि अगर आपके एग्जाम अभी नवंबर 24 वगैरह में है तो आप 10 से 11 घंटा तो मिनिमम पढ़ोगे ना एवरी डे बेसिस पे, तो उस हिसाब से प्लानर मैंने आपको दिया हुआ है। इट इज पॉसिबल कि एक दो दिन एक्स्ट्रा लग जाए, तो जहां मैंने आपको 12 दिन दे रखे हैं ना, आप 12 के बदले 14-15 दिन लेके चल लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक दो दिन ऊपर नीचे इज ओके, बट अभी करोगे तो अच्छे से करना, बिकॉज अभी जितना अच्छे से करोगे ना उतना टाइम आप आगे जाके अगले रिवीजन में बचाओगे, ठीक है। जब एक बार आप 12 डेज देके पूरा FR रिवाइज कर लोगे, मैं ऐसा मानता हूं थर्टींथ डे पे आपको एक क्विक ओवरव्यू लेकर मॉक टेस्ट भी दे देना चाहिए। ये क्विक ओवरव्यू क्या होता है सर? अब जैसे आप 12 दिन से FR पढ़ रहे हो यार, तो इनिशियल डेज पे जो आपने FR पढ़ा रहेगा वो हल्का धुंधला वापस हो गया रहेगा, इट इज नॉर्मल। तो क्या करना, एक 7-8 घंटा लेकर फटाफट से पेजेस घुमा लेना, तो चीजें वापस से फ्रेश हो जाएगी। फिर उस दिन के एंड पे मॉक टेस्ट दे देना, ठीक है। तो थर्टींथ डे पे you can give the mock test, 12 days revision, 1 days overview and mock test. Sir किसका मॉक टेस्ट दे? आईसीएआई का mock test best mock test है, जो लेटेस्ट आईसीएआई के पोर्टल पे अवेलेबल है, वो मॉक टेस्ट दे दो।
क्लियर है वाला पार्ट? ठीक है सर, ये चीज हमको समझ गई। उसके अलावा एक और चीज, इट इज पॉसिबल कि आप बोलो सर मेरे को पूरा बारह दिन FR नहीं पढ़ना है, मेरे को हाफ डे FR पढ़ना है, तो उस केस में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बारह दिन के बदले ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव डेज दे देना, जिसमें आप फर्स्ट हाफ या जो भी सेकंड हाफ FR पढ़ लो, फर्स्ट हाफ कोई दूसरा सब्जेक्ट पढ़ लो, वो आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो ट्वेंटी फाइव डेज चलेगा FR, हाफ डे देंगे तो अरे बाबा हाफ ही डे दे रहे हो ना, तो इट इज नॉर्मल, समय तो देना पड़ेगा ना यार, जादू मंत्र दो ही ना कि यार देखा हो गया, ऐसा नहीं होता है। तो थोड़ा समय आपको देना ही पड़ेगा, तो उस हिसाब से यू कैन एडजस्ट, ठीक है। और एक और चीज, ऐसा पॉसिबल है कि कुछ कुछ चैप्टर्स आपने पहले अच्छे से नहीं कर रखे, जैसे फॉर एग्जांपल आपने इंडस्ट्रियल पहले कर ही नहीं रखा है, तो फिर एक ड्यूरेशन मत देखना, पहले करना और फिर रिवीजन में ड्यूरेशन आपको काम आ जाएगा। क्लियर है वाला पार्ट? ठीक है। उसके अलावा मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा, एक और चीज, फर्स्ट रिवीजन में ज्यादा घाई मत मचाना। अगर आप जितना अच्छे से अभी करोगे ना, उतना आपके आगे रिवीजन में टाइम सेव होएगा। तो यहाँ एक आध दिन एक्स्ट्रा भी लग गया तो भी इट इज ओके. अपन आज वो एक आध दिन एक्स्ट्रा देना अफोर्ड कर सकते हैं, एग्जाम के लास्ट मंथ में देना अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा राइटिंग प्रैक्टिस प्लीज करना, मैंने पहले भी वीडियो में बोला, अभी भी बोला, writing practice is going to be the key. Oral exam नहीं, रिटन एग्जाम है, तो राइटिंग प्रैक्टिस करने की बहुत जरूरत है। उसके अलावा मैंने कुछ इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर्स दे रखे, एक बार रीड कर लेना कि प्लानर किसके लिए सूटेड है, रिवीजन वीडियोस यूज कब करना चाहिए, सेल्फ प्रैक्टिस समय राइटिंग प्रैक्टिस वगैरह करो, ये सब मैंने लिख रखा है, ठीक है। उसके अलावा ये प्लानर जो मैं दे रहा हूँ <coughs> इसका प्रिंट लेकर रख लेना, क्योंकि प्लानर के साथ ट्रैकर भी दे रहा हूँ। अब ट्रैकर में क्या है, जैसे टारगेट आपको दिया है तो है ना, यहाँ टारगेट में दो चीजें करना। सबसे पहले क्या आपका टारगेट अचीव हुआ क्या, अगर अचीव हुआ तो लिख दो अचीव्ड, ठीक है। उसके बाद समय कितना लगा, कि सपोज ये चैप्टर करने में मुझे तीन घंटा समय लग गया। ये समय लगना जरूरी क्यों है, क्योंकि यही समय आपके अगले रिवीजन का बेस बनेगा। तुम समझो, सपोज ये करने में आपको पांच घंटे चले गए, तो अगले रिवीजन में वो तीन, दो से तीन घंटे में हो जाना चाहिए आपका, ऐसा तो एक बेस बन जाएगा आपके लिए। प्लस जब ये ट्रैकर में मार्क करते हुए चलोगे ना, ये हो गया ये हो गया, इतना सुकून मिलता है ना भाई, मजा आ जाएगा तुमको। और जो भी चीज़ आपकी छूटते हुए चल रही है ना, उसको नेक्स्ट डे पे शिफ्ट करते हुए चलना, इट इज ओके, बट ज्यादा ऐसा शिफ्टिंग मत अलाउ करना अपने आप को, ठीक है। और है ना, मैं ऐसा मानता हूँ, एक चीज, एक बोनस टिप देता हूँ आपको। मैं पता है अगर आपके, आपके जगह होता तो मैं क्या करता, मैं टारगेट लेके चलता कि ये मेरा टारगेट है, जब तक ये मेरा टारगेट अचीव नहीं होगा मैं सोऊंगा ही नहीं। Be it eleven hours, be it nine hours, be it fourteen hours, target है मतलब है, कहानी खत्म भाई। तुम समझ रहे हो क्या? तो वो अपने अंदर ऐसे होता है ना, वो डिसिप्लिन और वो सब लेके चलना, इंस्पिरेशन, मोटिवेशन, जो भी तुमको लेने, लेके चलना है, है ना, मतलब वो तुम लेके चलोगे तो काम बन जाएगा तुम्हारा। तो ये प्लानर मैं डाल दूंगा Telegram पे, वहां से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। Telegram का भी स्कैनर वगैरह दे रखा है, स्कैन करोगे, जाओगे Telegram पे, डाउनलोड कर लो, बढ़िया से यूज करो, ठीक है। So I hope this video was helpful. अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज लाइक जरूर करना, और भाई साहब टारगेट लेके चलो, अचीव करते हुए चलो, पक्का पास हो जाओगे, ठीक है। मेहनत करने वाला इंसान पास हो ही जाता है, मेहनत करने पर फोकस करना क्योंकि वही अपने हाथ में है। ओके, सो शुक्रिया everyone, thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.